दोस्तों इस भाग दौड की जिंदगी में हर कोई बीमार है, 40 साल की उम्र के बाद कोई न कोई रोग लग ही जाता है, किसी को पेट की बीमारी है तो कोई शुगर से परिशान है, स्ट्रेस लेवल बढ़ता जा रहा है, वरकलोड इतना ज्यादा है कि युवा भी बलड प्र दूसरी कई तरह की समस्याइं भी पैदा कर रही है, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि कुद्रत ने ऐसी बहुत सी चीजे पैदा की है, जिससे बड़ी बड़ी बीमारीों का इलाज छिपा हुआ है, लोग इनका इस्तिमाल करके न सिर्फ बीमारीों को दूर कर रहे हैं, बल दोस्तों आपने लॉंग के बारे में तो सुनाई होगा लॉंग खाने में सुवाद बढ़ाने के लिए लॉंग का इस्तिमाल तो करते ही है ये बहुत सारी बिमारियों के लिए दवा का काम भी करती है और हम आपको ना सिर्फ लॉंग के फायदे बताएंगे बलकि इसको खाने का सही तरीका भी आपके साथ शेयर करेंगे अब सीधे पॉइंट पर आते हैं लॉंग दो प्रकार की होती है काली लॉंग का इस्तिमाल खाने में टेस्ट बढ़ाने के लिए किया जाता है और इसे गर्म मसाले में मिक्स करके खाने में भी किया जाता है अब बात करते हैं हरी लॉंग की जो आमत्वार पर बाजारों में नहीं मिलती है इसका इस्तिमाल तेल निकालने के लिए किया जाता है आपको बाजारों में लॉंग का तेल मिल जाएगा लेकिन जहां तक हेल्थ की बात है तो काली लॉंग सबसे ज्यारा कारगर होती है ये सभी घरों में मौजूद रहती है जिसके बेशुमार फायदे हैं आपको बता दें कि काली लॉंग के रोग प्रतिरोधक तत्व मौजूद होते हैं और जिसकी वजह से इनकी डिमांड हमेशा रहती है इसमें पोटेशियम, आइरन, फासफोरस और मैगनीज की मात्रा अधिक होती है इसके अलावा सोडियम, फाइबर और वाइटमिन के भी बहुत सारे सोर्स होते हैं यही नहीं, इसमें वाइटमिन C, मैगनीशियम और कैलशियम के साथ, ओमेगा 3, एसेड, यूजीनॉल जैसे कई तत्वप आए जाते हैं जो हमारी पूरी बॉड़ी के लिए बहुत ज्यादा वाइदेमंद होता है अगर आपको ऐलर्जी है, जिसकी वज़े से खासी, जुकाम और सेरदर जैसी समस्याओं से हमेशा जूजना पड़ता है तो आप तुरंट लॉंग खाना शुरू करतें इससे चेस्ट इंफेक्शन तो दूर होता ही है, थ्रॉट की प्रॉब्लम भी खत्म हो जाती है दादे की लॉंग दातों से जुड़ी बिमारियों के लिए भी बहुत ज्यादा कार होता है चूंकि लॉंग में यूजिनॉल पाये जाता है, इसलिए ये दात के दर्द को खत्म करने में मदद करता है इसके अलावा अगर आपके मसुडों में दर्द है, मसुडों में पस पड़ गया है, या पायरिया हो गया है, या दात में कीडा लग चुका है तो लॉंग का सेवन तुरंट शुरू कर दें, आपको एक दो दिन के बाद ही इसके फाइदे नजर आने लगेंगे दोस्तो जिन लोगों को साइनेज की प्रॉब्लम है या फिर वो भी लोग खा सकते हैं, साइनेज की समस्या काफी हद तक खत्म हो जाएगी लॉंग उन लोगों के लिए भी बहुत ज्यादा फाइदे मन होता है जिनका पाचन तंत्र कमजोर हो चुका है, जिने भोक नहीं लगती है या फिर ज्यादा खाना काने के बाद भी सेहत नहीं बन रही है लॉंग का प्रॉपर इस्तिमाल करने से भूट बढ़ जाती है, खाना शरीर को लगने लगता है चुकि लॉंग डाइजेशन प्रोसेस को बढ़ाता है, इसलिए जाहिर है कि जब हाजमा अच्छा होगा तो खाना शरीर को लगेगा ही, इसके अलावा लॉंग डाइजेशन प्रोसेस को बढ़ाता है, मेटबॉलिजम को दुरुस्त करता है, अगर किसी को पेट में दर्द हो रहा है, तो वो लॉंग का इस्तिमाल करने में अपने पेट दर्द को ठीक कर सकते हैं, आम तोर पर ज्यादा ऐसीड या गैस बनने के कारण ही पेट दर्द होता है, और प्रोसेस को बढ़ाने के साथ मेटबॉलिजम को भी मजबूत करता है, और जैसे ही ये ठीक से काम करने लगते हैं, शरीर पूरी तरह स्वस्थ हो जाता है, अब आप सोच रहे होंगे कि लॉंग के फाइदे तो हमने बहुत बता दिये, लेकिन इसे खाने का सही तरीका नही सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि लॉंग की तासीर गर्म होती है, इसलिए ये ठंड में बहुत ज्यादा फाइदा करती है, ठंड के मौसम में आप लॉंग को रोज खा सकते हैं, जबकि गर्मी में उसी समय लॉंग का सेवन करना चाहिए, जब आप किसी बीमारी से रसित हैं और उसे जल्दी से निजात पाना चाहते हैं, लॉंग को खाने का सही तरीका ये है कि आप रात में सोने से पहले दो लॉंग चबा चबा कर खाएं, इसके बाद एक गलास या एक कप गुनगुना पानी पी लेजिए, लॉंग खाते वक्त इस बात का ध्यान रहे क उसके फूल तूटे हुए ना हो, लॉंग के उपर जो नौक निकली हुई होती है, उसे जरूर खाएं। हाला कि महिलाओं को लॉंग का सेवन इस तरह से डायरेक्ट नहीं करना चाहिए, चूकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, इसलिए ये पीरियट्स को भी नुकसान पहुचाती है। और सही तरीका है। अगर आप लॉंग को सीधे चबा चबा कर खाने से बचना चाते हैं या फिर इसका टेस्ट आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप बाजार से लॉंग का तेल भी खरीच सकते हैं। किसी भी किराना दुकान पर लॉंग का तेल मौजूद रहता है। आप इसे खरीद कर घर पर ला सकते हैं। इसका इस्तिमाल करने का सही तरीका ये है कि एक कप गर्म पानी में दो बुन लॉंग का तेल मिला लेजी, इसके बार इसे पी जाएए। इसको सुबा खाली पेट कि उसे निजात दिला सकता है। लॉंग की एक और खास बात ये है कि ये इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। बॉड़ी में मौजूद एंटिवाइरस सेल को अक्टिव करता है जिससे बॉड़ी के अंदर रोगों से लड़ने की शमता बढ़ जाती है। आप जानते हैरानी होगी कि जब इम्यून पावर कमजोर हो जाता है तो दवाएं भी देर में असर करती हैं। यानि आम तोर पर होने वाली बुखार, खासी और जुखाम जैसी छोटी-छोटी बीमारियों को तीन से पाँच दिन के अंदर खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन इम्यून प इस तरह की जाच कराने के लिए भी मजबूर हो जाते हैं जिसकी वजह से उनका स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है। लॉंग इस तरह की तमाम समस्याओं से निजात दिलाने की शमता रखती है। तो दोस्तो आपको यी वीडियो कैसा लगा? इस बारे में हमें जरूर बताए पसंद आया हो तो इसी लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।